कई पुरुषों को क्रॉस ड्रेसिंग करना पसंद होता है। They want to wear female clothes, female undergarments, female breast. क्या ये सही है, क्या गलत है? क्रॉस ड्रेसिंग की फैंटेसी देखने में बहुत अजीब है, सुनने में बहुत अजीब है। जब हम कुछ ऐसे केसेस देखते हैं जहां मेल्स को ये पसंद है या वो खुद आके बोलते हैं कि मैम मैं चाहता नहीं हूँ लेकिन मैं रेजिस्ट नहीं कर पाता हूँ, जब मैं घर पे अकेला होता हूँ I try to change the clothes and वो मुझे अच्छा फील कराता है जब मैं फीमेल के क्लोथ्स पहनता हूँ। कितना सही, क्या गलत, क्या मानसिकता होती है इसके बारे में डिटेल में बात करते हैं। और अगर आपको भी कहीं ना कहीं इसकी तरफ अट्रैक्शन है तो प्लीज़ वीडियो को पूरा अंत तक देखें। बहुत बार जब हम एक पर्टिकुलर एज की बात करते हैं, वहाँ पे जब हम कुछ 12 से 13 साल के होते हैं तब हमारे अंदर सेक्सुअल डिज़ायर्स जगने लग जाती हैं। ऐसे में वो सेक्सुअल डिज़ायर्स मेल डोमिनेटिंग और फीमेल डोमिनेटिंग हो सकती हैं। हो सकता है आपको समझ में आए कि फीमेल सबसे ज़्यादा सेक्सुअल प्लेजर लेती है और उसको तो बहुत मज़ा आता होगा। कई केसेस में you feel male is a dominating partner, वो जब सेक्स करता है तो उससे ज़्यादा प्लेजर आता होगा, तो वहाँ हमारी सेक्सुअल डोमिनेशन की इमेज बन जाती है, male versus female. Most of the cases में ऐसा कंसीव किया जाता है कि फीमेल रिसेसिव है क्योंकि उसको सिर्फ लेना होता है और मेल डोमिनेटिंग है, उसको देना होता है। उन केसेस में वो जो ह्यूमंस हैं जिनकी सोच फीमेल डोमिनेटिंग हो जाती है कि फीमेल्स को बहुत प्लेजर आते हैं, it's so good, female को हस्बैंड बहुत प्यार करता है, कडल्स करता है, उसकी सारी इच्छाएं पूरी होती हैं, तो उनका कहीं ना कहीं अट्रैक्शन उन क्लोथ्स या फीमेल बॉडी को प्यार करने की तरफ चला जाता है। वो कहीं ना कहीं अपने अंदर वो मानसिकता लाते हैं कि मेरी बॉडी फीमेल की हो तो कितना अच्छा हो, या मैं वो कपड़े पहन के करूं तो कितना अच्छा हो। ऐसे बहुत सारे कपल्स हैं जो कि मेरे पास आके बोलते हैं कि मैम मेरे को ना क्रॉस ड्रेसिंग की फैंटेसी है, तो मैं जब अपनी वाइफ के साथ करता हूँ तो मैं उसके कपड़े पहन के करता हूँ और ये हम दोनों को प्लेजर देता है। जब तक आपका पार्टनर इस चीज़ को अलाउ करता है और उनके लिए ओके है तो इस चीज़ में कोई प्रॉब्लम नहीं है। यूजली मेल्स में क्रॉस ड्रेसिंग की फैंटेसी रूटीन में नहीं होती, वो वैसे तो अपने काम करते होते हैं, ऑफिस जाते होते हैं एंड एवरीथिंग, लेकिन जब सेक्सुअल प्लेजर की बात आती है तो they try to change the clothes. बहुत सारे ऐसे लड़के भी हैं जब उनके मदर फादर घर पे नहीं होते तो वो अपनी मदर के क्लोथ्स पहनता है या भाभी या वाइफ और व्हाटएवर, ऐसा भी रिपोर्ट किया गया है। रिसेंटली मैंने एक सीरीज़ भी देखी थी बीस्ट ऑफ बैंगलोर, उसके अंदर भी there was a mail जो रेगुलरली बहुत सारी फीमेल्स के साथ गलत कर रहा होता है and he used to wear female clothes उसके घुटनों पर या बॉडी में, क्योंकि एक मानसिकता है जिसको एड्रेस नहीं किया जाता, जिसके बारे में खुल के बात नहीं किया जाता। हमें भी हमारे घर का कोई आदमी आके बोलेगा कि मुझे ऐसा कुछ पसंद आता है तो हम बहुत ज़्यादा डर जाएंगे और हमें नहीं समझ में आएगा कि इसको कैसे ट्रीट करना है।
थेरेपीज़ हेल्प करती हैं आपके मेंटल स्टिमुलेशन तक पहुंचने में, ताकि आप इस मानसिकता को थोड़ा सा लड़ पाएँ या इससे बाहर आ पाएँ। अगर आप मेल बॉडी में फीमेल जैसी फीलिंग रख रहे हैं या फीमेल बॉडी में मेल जैसी फीलिंग रख रहे हैं, इन सब को एक सही साइकोलॉजिस्ट के पास जाकर ट्रीट करना इंपॉर्टेंट है। बहुत बार ये प्रॉब्लम नहीं होती, आपकी जेंडर आइडेंटिटी ही वैसे होती है, लेकिन जब प्रॉब्लम है या जब जब आपको लग रहा है कि बस ये आने लग रहा है, मैं जाते हुए भी नहीं रोक पा रहा, तो इसके लिए सही ट्रीटमेंट लेना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। आशा करती हूँ मेरी वीडियो आपके बहुत से डाउट्स को क्लियर कर पाई है। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करें और कंसल्टेशन बुक करने के लिए www.drnehamehta.com।